तुम सामने हो मेरे, सब दूर हो अंधेरे। इंटरनेट पर इन दिनों ये भजन बेहद तेजी के साथ वायरल हो रहा है। नमस्कार, मैं निदा अहमद, आप देख रहे हैं Jantantra tv. दरअसल जिस वायरल भजन का जिक्र हम कर रहे हैं, इस भजन को गाया है हैदराबाद के एक लोक कलाकार ने, जिन्होंने भक्ति संगीत में एक अलग मुकाम हासिल किया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सागर व्यास की, जिनकी सुरीली आवाज सुनकर हर कोई झूम उठता है। अयोध्या में श्री राम के आगमन के मौके पर और इसे खास बनाने के लिए आज हमारे साथ सागर व्यास खुद मौजूद हैं, Jantantra tv पर एक्सक्लूसिव जुड़ रहे हैं। सागर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Jantantra tv पर।
जय श्री राम, वंदे मातरम जी।
जय श्री राम। सागर जी, सबसे पहले श्री राम की बात मैं आपसे करूंगी, क्योंकि देखिए कई भजन ऐसे हैं जो इस वक्त जमकर वायरल हो रहे हैं। कई लोगों की मधुर आवाज़ ऐसी है जो लोगों के कानों तक पहुंच रही है, उनमें से एक आवाज़ आपकी भी है। मैं चाहूंगी कि इस मौके पर आप हमारे दर्शकों को कुछ गाकर बताएं, क्योंकि हमारे दर्शक आपको बेहद उत्सुकता के साथ सुनना चाहते हैं।
जी, मैं एक ही बात बोलूंगा कि श्री राम ने जो वचन दिया था भारत को, वो वचन पूरा करने श्री राम आ रहे हैं।
हम्म।
तो इस बात पर एक ही बात मन में आती है। हम्म, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बढ़िया। सागर व्यास जी, जिस तरीके से अभी दुनिया आपको इतना प्यार दे रही है, आपको सुनती है, आपकी मधुर आवाज़ में खो जाती है, कभी इस सागर व्यास ने सोचा था कि वो एक दिन भजन सम्राट के नाम से पुकारा जाएगा?
नहीं, ऐसा कुछ सोचा तो नहीं था, बस एक विश्वास था कि हमारे प्रभु हमेशा हमारे साथ हैं। उसी विश्वास के साथ हम निकल पड़ते हैं और यही एक विश्वास है कि हमारे राम हमेशा हमारे साथ हैं और इस बात का प्रमाण देने के लिए वो आ रहे हैं। और भजन सम्राट बनना नहीं बनना ये तो उन्हीं के हाथ में है, ईश्वर के हाथ में है। किंतु इस चीज़ का सौभाग्य है कि हम जिन्होंने कभी ये सपना देखा भी नहीं था, कुछ सोचा भी नहीं था, हमको ये दिन देखने का मौका मिल रहा है।
हम्म।
ये महा उत्सव श्री राम मंदिर बनता हुआ हम देखने जा रहे हैं। ये सब प्रभु की लीला है, प्रभु की कृपा है और तो बस हम कोशिश में लगे हैं बस।
ऐसे वक्त में जब बहुत से लोग ऐसे हैं जो बॉलीवुड का रास्ता चुनते हैं, अपनी सिंगिंग को वहाँ पर आजमाना चाहते हैं कि हमारे जो गीत हैं वहाँ हम जाएं, वहाँ पहुँचाएं, लेकिन आपने सिर्फ भजन को ही चुना, ऐसा क्यों? मतलब शुरू से भक्ति की तरफ ध्यान था या बस था कि नहीं भगवान को साथ लेकर के चलेंगे तो दुनिया हमारा साथ देगी?
पहले थोड़े मतलब ऐसे लाइव शोज वगैरह किए थे, पर उसमें आनंद नहीं आ रहा था।
हम्म।
इसमें एक ऐसा है कि एक विश्वास रहता है कि हमेशा हम प्रभु से जुड़े हैं और एक, एक अलग सा वो एक अलग सी खुशी मिलती है भजन गाने में।
हम्म। हम्म।
बाकी संगीत एक ही है पूरा, चाहे भजन लाइन हो, चाहे बॉलीवुड लाइन हो, कुछ भी हो, पर एक दिल को आनंद उसी में मिलता है, एक खुशी उसी में मिलती है कि हम बस भगवान के चरणों में बैठे हैं, तो बस उसी राह पर चल रहे हैं, जैसे प्रभु लेकर जाएंगे उनका हाथ पकड़कर हम निकल पड़े हैं, और क्या।
हम्म। बिल्कुल, प्रभु का जिक्र आप लगातार कर रहे हैं और ऐसे में देखिए इस वक्त अयोध्या जो है वो पूरी सज धज कर तैयार है और आपका ये जो भगवा रंग मैं देख रही हूँ जो आप ओढ़े हुए बैठे हैं, ऐसे में एक भजन और हो जाए राम को याद करते हुए।
जी। जी।
एक भजन मैं चाहूंगी और आप सुनाएं हमारे दर्शकों को।
हाँ, बस अब मेरी उम्र में तो मैं यही बोलना चाहूंगा, हर घर में बस एक ही नाम, जय श्री राम।
हम्म।
हर घर में बस एक ही नाम, एक ही नारा गूंजेगा, मेरे भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। मेरे भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री राम बोलेगा। जय श्री राम।
हाँ बिल्कुल, सागर व्यास जी आप हम्म।
राम की जितनी
जी जी बोलिए बोलिए।
जी राम जी के बारे में जितना बोलूं, जितना गाऊं, जितना कहूं, उतना कम है।
हम्म।
और शायद यही वजह है तभी आप कहते नजर आते कि जिस भजन में राम का नाम ना हो वो भजन क्या गाना।
जी, ये ये भजन भी है, ये भी मैं आपको एक लाइन सुनाता हूँ कि जिस भजन में राम का नाम ना हो, उस भजन को गाना ना चाहिए।
हम्म हम्म।
जिस भजन में राम का नाम ना हो, उस भजन को गाना ना चाहिए। तो यही सारे सवालों का जवाब है कि बस राम का नाम जिसमें है उसमें ही सारा संसार समाया है।
ऐसे वक्त में जब 500 वर्षों का इंतज़ार ख़त्म हो रहा है और जिस पल का इंतज़ार सब लोग कर रहे थे वो पल अब आ रहा है। 22 जनवरी वो तारीख जब जिस दिन जो इंतज़ार सबका ख़त्म हो जाएगा। आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी, थोड़ी आवाज़ कट रही है।
आपको मेरा ऑडियो मिल पा रहा है? आप सुन पा रहे हैं सागर जी? शायद मेरे ऑडियो में कुछ दिक्कत आ रही, चलिए उसे दुरुस्त कराने की हम कोशिश कर रहे हैं।
तो
दरअसल सागर व्यास जी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। दक्षिण के भजन सम्राट इनको कहा जाता है और इसलिए ही नहीं कहा जाता है इनको क्योंकि इनके कई भजन ऐसे हैं जो वायरल हुए हैं, लोग इनकी इस मधुर आवाज़ को बेहद पसंद करते हैं और इनके कई भजन ऐसे हैं कि बोलो जी दयालु कब आओगे, जिस भजन में राम का नाम ना हो वो गाना नहीं चाहिए। इसके अलावा जीवन की नैया मेरी, श्याम जी का मन तृप्त कर जाने वाला भजन इनका जो जमकर वायरल हुआ, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया। इसके अलावा आपको बता दें कि ग्यारह स्पेशल कृपा जो हो रही है, ये ये मतलब तमाम वो भजन हैं जिसे आज लोग बेहद सुनना पसंद करते हैं और लोग इनको इनकी आवाज़ की वजह से जानते हैं। दुनिया में देव हज़ारों हैं भजन, ये भी इनका सबसे फेमस रहा है। इसके अलावा आपको बता दें कि सबसे बड़ी बात यह कि जिस तरीके से अयोध्या पूरी सदस्य तैयार है, ऐसे में राम को लेकर के इनका भजन जो है वो भी काफ़ी फेमस हो रहा है। तो सबसे बड़ी बात ये कि जिस तरीके से इनके तमाम भजन वायरल होते हैं, लोग उसे सुनना पसंद करते हैं। और देखिए इस उम्र में अगर भगवान के सहारे देखिए अपनी इस गीत को, इस संगीत को, इस कला को ये आगे बढ़ा रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। दरअसल इंटरनेट पर इन दिनों एक भजन जो है वो तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है और इस भजन को गाया है हैदराबाद के एक लोक कलाकार ने, जिन्होंने भक्ति संगीत में एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और अब वो खुद हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सागर व्यास की, जिनकी सुरीली आवाज़ सुनकर हर कोई झूम उठता है। सागर जी, आपसे दरअसल हमारे दर्शक जो हैं, जब से हमने कमिंग अप चलाया था कि आप हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, कई डिमांड आई उनकी, तो मैं चाहूंगी कि ज़रा दो चार भजन एक साथ आप गा दीजिए ताकि जो दर्शक ऑडियंस इंतजार कर रही थी उनका इंतजार खत्म हो जाए।
जी अ, अभी अ, थोड़े दिन पहले एक प्रभु ने एक भजन लिखवाया था मुझसे कि जीवन में इंसान को कुछ चाहिए या नहीं चाहिए, पर एक चीज हमेशा होनी चाहिए कि जब इस शरीर से प्राण निकले तो प्रभु उसके सामने खड़े हों।
हम्म।
तो आपको वही सुनाता हूँ।
हम्म जी।
तुम सामने हो मेरे, तुम सामने हो मेरे, जब प्राण तन से निकले, जब प्राण तन से निकले, सब दूर हो अंधेरे, सब दूर हो अंधेरे, जब प्राण तन से निकले, जब प्राण तन से निकले। ओ तेरी ही प्रेरणा से गुणगान कर रहा हूँ, तेरी ही प्रेरणा से गुणगान कर रहा हूँ। सागर समाए तुझ में, सागर समाए तुझ में, जब प्राण तन से निकले, जब प्राण तन से निकले। और एक भजन है मेरा, एहसान जो तुमने राम मुझ पे न किए होते, एहसान जो तुमने राम मुझ पे न किए होते, गर तुम न मिले होते हम जाने कहाँ होते, गर तुम न मिले होते हम जाने कहाँ होते।
जी।
और एक जो अभी आप बता रहे थे, हो दुनिया में देव हजारों हैं, बजरंग बली का क्या कहना, इनकी शक्ति का क्या कहना, इनकी भक्ति का क्या कहना, दुनिया में देव हजारों हैं, बजरंग बली का क्या कहना, बनवारी जिनके सीने में सिया राम की जोड़ी रहती है, बनवारी जिनके सीने में राजा राम की जोड़ी रहती है, ये राम दीवाना क्या कहना, गुण गाए जमाना क्या कहना, ये राम दीवाना क्या कहना, गुण गाए जमाना क्या कहना। और अभी अयोध्या में श्री राम मंदिर बन, बनने जा रहा है, तो बस अयोध्या का भी क्या कहना और उस राम मंदिर का भी क्या कहना।
जी।
बिल्कुल, बहुत खूब, बहुत बढ़िया। यही तो हम सुनना चाह रहे थे कब से, <laughs> क्योंकि आप जब गाते हैं तो दुनिया आपकी ऊपर से नज़र हटा ही नहीं पाती है, क्योंकि ये जो मधुर आवाज़ है जब ये कानों में पड़ती है एक अलग ही आनंद आता है।
जी।
और आनंद तब और ज़्यादा खास हो जाता है जब तमाम आप भजन गाते हैं, भगवान को याद रख कर के गाते हैं और सीधा सीधा मतलब आपकी तरफ से कह भी दिया गया कि वो भजन मत गाइए जिसमें राम का नाम ना हो।
जी।
अभी मैं देख रही थी आपके बारे में, आपका एक और भजन है काफ़ी फेमस है, बोलो जी दयालु कब आओगे।
जी। जी।
दो चार लाइन इस भजन की भी हो जाए।
जी। जी बिल्कुल। बोलो जी दयालु कब आओगे, कब हमको खाटू जी लेकर जाओगे। हम तो हैं बाबा के भजनों के दीवाने, हम तो हैं खाटू की गलियों के दीवाने।
बहुत बढ़िया,
बोलो कब गलियां वो दिखाओगे, बोलो श्याम बोलो कब आओगे। खाटू क्या भारत क्या ये संसार भी है हारा, अब तो आजा बन के प्यारे hare ka sahara. बोलो कब गलियां वो दिखाओगे, कब अपनी वो मोर छड़ी लहराओगे। बोलो जी दयालु कब आओगे, कब हमको खाटू जी लेकर जाओगे। खाटू की हर गली में ये पैगाम मिलेगा, खाटू की हर गली में ये पैगाम मिलेगा, श्याम मिलेगा रे वहाँ श्याम मिलेगा। और अब हर हिंदू ये कह सकता है कि अयोध्या की हर गली में ये पैगाम मिलेगा, अयोध्या की हर गली में ये पैगाम मिलेगा, राम मिलेगा रे वहाँ राम मिलेगा, राम मिलेगा रे वहाँ राम मिलेगा।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत खूब। आ, मैं एक चीज़ समझना चाहूँगी सागर जी यहाँ से।
जी।
देखिए, अक्सर जब जिक्र होता है हैदराबाद का तो हैदराबाद को लोग कई चीज़ों के लिए जाने जानते हैं, लेकिन अब हैदराबाद का जब नाम आता है तो सागर व्यास का भी नाम साथ में आता है। ये जो एक अनुभव है कि आपके जगह को, आपके शहर को लोग आपके नाम से पहचाने, ये ये जो एकदम कहते हैं ना कि मन को बहुत ज़्यादा शांति मिलती है। जैसे मैं यूपी की मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ, संभल मेरा ज़िला है, अगर कोई संभल की बात करे तो अच्छा लगता है बहुत। आपको ये अनुभव कैसा लगता है?
जी, ये अनुभव कैसे बताऊं, ये भाग्य नगर हम इनको इस, इस धरती को कहते हैं जो सबके भाग्य बनाती है।
हम्म। हम्म।
तो ये बस ये प्रभु की कृपा है, मेरे भाग्य में शायद लिखा है, मैं उनकी सेवा में लगा हूँ।
हम्म।
बहुत खुशी होती है सुनकर कि मेरे नाम के नीचे ह-, हमारे शहर का नाम आता है।
हम्म।
तो ये सब आप सभी का, सभी जनता का, प्रभु का प्रेम है, सभी का आशीर्वाद है और बस कोशिश में लगे हैं। बस यही कोशिश रहती है हमेशा कि कभी कोई गलती ना हो हमसे, बस ये सोचकर प्रभु का नाम लेकर निकल पड़ते हैं जी।
हम्म, भाग्यनगर ने भाग्य बदल दिया सागर व्यास का।
जी जी।
<laughs> एक आध कोई भजन, क्योंकि इस वक्त तो राम जी के लिए बहुत ढेर सारे भजन के जो है गाए जा रहे हैं, आपका सबसे पसंदीदा कौन सा है आपके अपने के अलावा?
मेरा अभी तो यही था कि राम आएंगे।
हम्म।
राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे, मेरी झोपड़ी के भाग आज जाग जाएंगे, राम आएंगे। राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी, मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज जाग जाएंगे, राम आएंगे। राम झूलेंगे तो पालना झूलाऊंगी, हो मीठे मीठे मैं तो गीत सुनाऊंगी, हो मेरे जन्मों के सारे दुख मिट जाएंगे, राम आएंगे। कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, बाई मीरा के जैसे बुलाते नहीं, बाई मीरा के जैसे बुलाते नहीं। कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं, कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं, बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं, बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं।
बहुत खूब, बहुत बढ़िया, एकदम शानदार आवाज़ जैसी सुनी थी आज लाइव सुन के उससे ज़्यादा आनंद आया आपकी ये मधुर आवाज़ सुन करके। और इसीलिए अब तो आपके घर वाले भी कहते होंगे कि अगर तुम ना मिले होते तो हम कहाँ होते। आप ही का ये भजन उनके ऊपर सटीक बैठता होगा। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती समय हमें दिया हमसे बातचीत करने के लिए। सागर व्यास जी, आपकी मधुर आवाज़ ऐसे ही लोगों तक पहुंचती रहे और आप ऐसे ही लोगों को मंत्रमुग्ध करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया जनतंत्र से जुड़ने के लिए। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक, बने रहिए जनतंत्र के साथ।